दोस्तों, जो मेरे मेंबर्स हैं उनको एक एडवाइस दी थी और ये आप सभी को एडवाइस दी थी कि मार्केट और कॉल्स जो है वो ओवरबॉट जोन में पहुंच गए हैं और पुट्स हाईली ओवरसोल्ड जोन में थी, तो कॉल बाय नहीं करना। लेकिन फिर भी आ, पहले और दूसरी एडवाइस दी थी पंद्रह नौ सौ की पुट अगर नाइन्टी फाइव रुपीज़ से ऊपर ट्रेड करे, डे का स्टॉप लॉस लगा के उसको बाय करना। सेकंड, थर्ड, फिर नाइन्टी थ्री, फिर बाद में इसका लेवल मॉडिफाई हो गया एटी फाइव हो गया था एक्चुअली। फिर अगेन, और यही मेरा कन्विक्शन था। आप देखिए दिन भर मैं यही चीज़ लिखता रहा, पंद्रह नौ सौ के ऊपर पंद्रह तो डे हाई पे जाएगी, एक सौ छत्तीस रुपये ये हाई लगाया था और अल्टीमेटली ये वन एटी थ्री का हाई और वन सिक्सटी एट पे क्लोजिंग हुई। तो इस तरह से कुछ कामकाज किया आज जो चैनल के मेंबर थे। अब कल के लिए क्या होगा वो देखते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले डिस्क्लेमर है। डिस्क्लेमर के आप सभी जानते हैं कि वीडियो एजुकेशन लर्निंग पर्पज़ के लिए मेरी तरफ से कोई बाय सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। कुछ भी खरीदने बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की मदद ले लीजिएगा, क्योंकि आपको होने वाले प्रॉफिट लॉस के लिए मैं मेरा चैनल किसी भी तरह से जिम्मेवार नहीं है। दोस्तों, ना ही मैं सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट हूँ, जो भी एनएसई डाटा प्रोवाइड करता हूँ उसी को डीकोड करने की कोशिश करता हूँ और उसी के बेसिस पे व्यू बनाने की कोशिश करता हूँ कि मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है, जो डिफरेंट प्लेयर्स ने पोजीशन बनाई है उसको ध्यान में रखते हुए। आपने कुछ भी खरीदना बेचना हो तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए, अपने विवेक का इस्तेमाल करना चाहिए। मेरा Twitter हैंडल है marketswithSB. आगे जो डाटा शीट आप देखोगे वो इस Twitter हैंडल से आप प्राप्त कर सकते हो और यही मेरा Telegram चैनल भी है। अगर ये चैनल ज्वाइन कर पाओ अच्छा, नहीं तो दूसरा एम डब्ल्यू एस बी, ये एक दूसरा चैनल है। और चलते हैं सीधा डाटा के ऊपर। डाटा क्या फॉर्म हुआ है, और एक्चुअली ये वीडियो आप डेली बेसिस पे भी देख सकते हो, फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ पे करके। Bank account number Telegram channel में मैंने दिया। जैसे ही आप पेमेंट करोगे स्क्रीनशॉट मेरे साथ शेयर कर दो तो आपके साथ मैं लिंक शेयर कर दूंगा, और जो मेंबर्स एक्सक्लूसिव चैनल है वहाँ पे भी आपको जो है एंट्री मिल जाएगी। कम रहेंगे तो शोर कम होगा, बाकी सर ऐसा क्या है वैसा क्या है ये क्या है, वो दिन भर तो वो चलता ही रहता है। रिटेलर बुलिश पोजीशन लेके गए, अच्छी खासी कॉल लेके गए, तकरीबन two lakh eighty one thousand contract. F I I थोड़ा सा मिक्स व्यू लेके गए हैं, कॉल बेची है पुट खरीदी है, नाम मात्र कॉल रह गई है इनके पास। प्रास ने दबा के नेगेटिव पोजीशन बनाई है, डी I S भी हल्की सी जो है मिक्स व्यू लेके गए हैं, स्टॉक फ्यूचर खरीदे हैं। नेट नेट बेसिस पे retailer one lakh twenty two thousand contract है लॉन्ग साइड पे। एफ आई आई ने कुछ लॉन्ग ऐड किए हैं, कुछ शॉर्ट क्लोज किए हैं, और one lakh eight thousand contract ये शॉर्ट साइड पे हैं। Six thousand six hundred fifty seven contract जो है डी आई I short हैं, seven thousand one hundred seventy contract जो है प्रॉस जो है वो शॉर्ट साइड पे है।
अब कॉल साइड में retailer one lakh ninety thousand contract long है, fifty three thousand contract F I I long है और सारी मैक्सिमम कॉल आज प्रॉस ने बेची है। अब देखिए दो दिन तक ये मार्केट को ऊपर लाया, आज दबा के राइटिंग की है। पुट साइड में one lakh thirty eight thousand contract retailer ने बेचे हैं, eighty one thousand contract pros के शॉर्ट हैं, one lakh eighty six thousand contract F I I के पास हैं और बत्तीस हज़ार छः सौ बीस कंट्रैक्ट डी I के पास हैं। इसीलिए देखा आपने आज यूएस मार्केट बेशक नीचे है, हमारी नीचे नहीं जा रही क्योंकि प्रॉस ने पुट भी दबा के राइट की हुई है। Nine lakh eighty nine thousand contract stock future है रिटेलर के पास, दस लाख से नीचे नंबर आ गया। Four lakh eighty three thousand contract F I I के पास है, one lakh thirty nine thousand nine hundred four contract pros के पास हैं। और ये था मार्केट का हाल। अब बाकी पैरामीटर्स कैसे बने और बाकी का वीडियो अगर आपने देखना है तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए, ऑप्शन चेन एनालिसिस देखने के लिए उसको पेड मेंबर बनना चाहिए। बट इतना बता दूं, मार्केट की जो सपोर्ट है वो तकरीबन पंद्रह पाँच सौ पाँच सौ पचास के पास आएगी तो बाय कर लेना, और सोलह हज़ार के आसपास जाती है तो वहाँ पे पुट बाय कर लेना। ये फ़िलहाल अभी का है। और अगर 200 पॉइंट का किसी कारणवश गैप अप मिल जाता है तो पुट लेने के काम में आएगी। Banknifty भी नेगेटिव है, सिंपल सा रीज़न है, रुपया जो है सेवेंटी नाइन फिफ्टी के लेवल पे क्लोज हुआ है, जो मार्केट के लिए नेगेटिव है। पैरामीटर सारे ही नेगेटिव हैं, लेकिन हमारी मार्केट ने होल्ड करके रखा हुआ है, ये अच्छी बात। अब बाकी पैरामीटर्स क्या इंडिकेट कर रहे हैं, यूएस मार्केट अच्छी खासी नीचे आई, यूरोपियन भी नीचे है और बाकी मार्केट भी नीचे है। रशिया भी पाँच साढ़े पाँच परसेंट नीचे है, डेढ़ percent Brazil, Japan, Hang Seng बाईस एक सौ सतासठ, चाइना भी नीचे है। फ्यूचर भी सभी के नीचे है और वो भी है, लेकिन हमारी मार्केट जो है ज़रूर होल्ड कर रही है, कोई ख़ास नीचे नहीं है। सात सौ दस, सात सौ इसी के आसपास सात सौ छियासठ की क्लोजिंग थी फ्यूचर में और आठ सौ दस की क्लोजिंग थी स्पॉट में, और फ्यूचर की क्लोजिंग भी ऊपर ही आई होगी। अब कैश मार्केट में ज़रूर आज एफ आई आई ने खुश किया है, बारह सौ पचानवे करोड़ की बाइंग है, टू फिफ्टी सेवन करोड़ की सेलिंग है डी I I इसकी। फर्स्ट टाइम डी I ने भी सेलिंग की है। अब ऑप्शन चेन क्या कह रही है, मैं देख रहा था पंद्रह आठ सौ पे क्लोजिंग हुई है, आप देख सकते हो हम एक परसेंट भी एक्चुअली नीचे नहीं है अगर देखा जाए तो, जिस हिसाब से अभी वर्ल्ड मार्केट में नेगेटिविटी मार काट मची हुई है। पंद्रह नौ सौ पे अच्छी राइटिंग हुई है, इवन पंद्रह आठ सौ पे तेईस हज़ार कंट्रैक्ट जुड़े हैं, तो और पंद्रह आठ सौ पे ही पुट है, पच्चीस हज़ार कंट्रैक्ट, और पंद्रह नौ सौ सोलह हज़ार पुट आज बेची है हमारे रिटेलर्स ने और ख़रीदी है बड़े प्लेयर्स ने। तो आप ये देख सकते हो यहाँ पे ये तो ट्रैप हो गया, बट इतना ज़्यादा अभी इनको प्रॉफिट नहीं हुआ। और पंद्रह नौ सौ पे भी ये ट्रैप हुए पड़े हैं। अब पंद्रह आठ सौ एटी सेवन थाउजेंड कंट्रैक्ट, पंद्रह सात सौ नाइन्टी नाइन थाउजेंड कंट्रैक्ट, और काफ़ी ज़्यादा, एक लाख, एक लाख अस्सी हज़ार, दो लाख, दो लाख का मतलब एक करोड़ शेयर, एक मतलब चालीस और तीस, सत्तर, अस्सी, नब्बे, तीन लाख, डेढ़ करोड़ शेयर जो है वो अभी शॉर्ट है पुट साइड में, और कॉल साइड में तो पहाड़ लग गया आज। तो पंद्रह नौ सौ पहला ही रेजिस्टेंस है और पंद्रह नौ सौ तीस के ऊपर निकली तो सोलह हज़ार तक जाने की कोशिश कर सकती है। और अब की बार सोलह हज़ार टापी तो फिर सोलह दो सौ की तरफ सीधा चली जाएगी, क्योंकि ये अच्छी राइटिंग यहाँ पे हुई पड़ी है, इनकी तरफ से अच्छी शॉर्ट कवरिंग आएगी। नीचे पंद्रह आठ सौ ही अपने आप में सपोर्ट है। अब ओपनिंग कैसे होती है इंपॉर्टेंट है कि ओपनिंग कितनी नीचे होती है, होती है फ्लैट ओपनिंग होती है। फ्लैट ही अगर ओपन हो गई तो फिर ये ऊपर की तरफ जाने की कोशिश करेगी, और अगर गैप डाउन हो जाती है पंद्रह सात सौ, फिर उस केस में पंद्रह आठ सौ आपको थोड़ा सा रेजिस्टेंस का लेवल नज़र आएगा, और पंद्रह छः सौ सत्तर के नीचे गई तो फिर छः सौ पचास जो कल का लो था वहाँ तक जाने की कोशिश कर सकती है। अब एक्चुअली पुट बेची हुई है रिटेलर प्रॉस ने भी, लेकिन वो पुट शायद ये वाली होंगी जो नीचे वाली, जहाँ पे आज पैनिक नहीं आई। आप देख सकते हो ये जो पुट आज भी ऐड हुई हैं, तो ये वाली पुट उन्होंने बेची होंगी। हालांकि पैनिक अच्छा था, यहाँ पे भी अनवाइंडिंग है, पंद्रह पाँच सौ पचास पे भी अनवाइंडिंग है, पंद्रह छः सौ सात सौ पे भी अनवाइंडिंग देखने को मिली है हल्की हल्की। लेकिन पुट वालों को आज कोई कुल मिला के ज़्यादा फ़ायदा नहीं हुआ। और नीचे की तरफ पंद्रह सात सौ सपोर्ट है, पहले तो पंद्रह आठ सौ ही देखेंगे ओपनिंग कैसे होती है, पंद्रह सात सौ सपोर्ट है, सात सौ के नीचे गई थी छः सौ पचास, फिर अगला लेवल जो है वो छः सौ की तरफ आने की कोशिश कर सकता है। तो जो रेंज रह सकती है वो पंद्रह छः सौ छः सौ पचास से लेके पंद्रह आठ सौ आठ सौ पचास ये रेंज रह सकती है। और अगर नौ सौ के ऊपर कोई गैप अप मिल जाता है किसी कारणवश तो नौ सौ के ऊपर निकल के टिकती है, तो उस केस में नौ सौ तीस के ऊपर, नौ सौ नहीं नौ सौ तीस के ऊपर निकल के टिकती है तो फिर एक बार सोलह हज़ार की तरफ जाने की कोशिश कर सकती है। और ये पुट जो है अच्छी आज राइटिंग हुई है। तो नीचे की तरफ घर जो है वो छः सौ पचास छः सौ का है। तो अगर कोई गैप अप मिल जाता है नौ सौ पचास की तरफ तो वहाँ पे आपको पुट बाय करनी चाहिए। फॉर ए टारगेट ऑफ आठ सौ तो आपको कल दोबारा से देखने को एक बार के लिए मिल सकता है। और अगर सात सौ के नीचे खुलती है तो उस केस में वेट करना चाहिए, छः सौ के आसपास मिले वहाँ पे बाय करना चाहिए। थोड़ा सा एशिया मार्केट को देखना चाहिए, यूएस मार्केट के फ्यूचर देखनी चाहिए, आज क्लोजिंग कैसे होती है वो देखनी चाहिए। तो 600 से लेकर 900 950 ये रेंज कल की रह सकती है। और रुपया भी ज़्यादा कमज़ोर हो गया, वो भी प्रेशर का काम कर रहा है। थर्टी थ्री एट हंड्रेड ये लेवल है, तैंतीस आठ सौ। यहाँ पे भी दबा के आज काल में राइटिंग हुई, आप देखिए ये सारी काल रिटेलर लेके गया। इवन चौंतीस हज़ार पे पुट भी राइट करके गया, चौंतीस तीन सौ चार सौ ये सारी पुट राइट करके गया। तैंतीस आठ सौ और यहाँ पे अनवाइंडिंग है, तो तैंतीस पाँच सौ पहला सपोर्ट है। इवन अनवाइंडिंग यहाँ पे भी देखने को मिली है। चौंतीस हज़ार जो है वो रेजिस्टेंस है फ़िलहाल। चौंतीस एक सौ के ऊपर निकली, अगर किसी कारण से गैप अप होकर निकलती है तो फिर आज के हाई के आसपास जाने की कोशिश कर सकती है। और यहाँ पे दबा के राइटिंग है तो ऊपर की तरफ निकलेगी, थोड़ा सा ऐसे अभी लग नहीं रहा। आ, कल अगर रुपया नीचे बीस पच्चीस पैसे खुल सकता है तो वो पॉजिटिव एक ट्रिगर हो सकता है, बट आज का रुपये का जो मूवमेंट है वो थोड़ा सा डाइसी हो गया। सेवेंटी नाइन पॉइंट फिफ्टी जो है वो ज़्यादा नेगेटिव हो गया। उस केस में banknifty जो है वो ज़रूर तैंतीस हज़ार दो सौ, तैंतीस हज़ार कोई बत्तीस हज़ार छः सौ का लेवल आने वाले दिनों में दिखाना चाहिए। तो कोई भी गैप अप मिलता है उसको पुट लेने में काम में लाएंगे। और banknifty में एक्चुअली मैं काफ़ी दिनों से नेगेटिव हूँ, इसीलिए मैं आपने देखा होगा banknifty में कॉल नहीं दे रहा, क्योंकि जिस हिसाब से रुपए की चाल है उस हिसाब से बैंक जो है वो अभी बत्तीस हज़ार इंडेक्स होना चाहिए था banknifty का, जबकि ये ऊपर के एंड पे बैठा हुआ है। तो ये कंफर्ट प्रोवाइड नहीं करा। जितना मर्जी कोई मर्जी बोले बैंकिंग लीडरशिप है, बैंकिंग फलानी चेयर पे है, ड्राइविंग सीट पे है, मेरे को ड्राइविंग सीट नहीं, हमें फंडामेंटल को अगर इग्नोर करके चलेंगे तो वहाँ पे लॉस होगा। तो फंडामेंटल ये कहता है कि और रुपये की चाल जो है वो banknifty को बत्तीस हज़ार से इकतीस हज़ार की रेंज में लानी चाहिए। अब देखते हैं banknifty का कल का एक्शन। अगर इंट्राडे में अगर किसी ने प्ले करना है, अगर तैंतीस हज़ार दो सौ, तैंतीस हज़ार यहाँ पे कोई ओपनिंग मिल जाए तो वहाँ पे एक बार के लिए कॉल बाय करके चल सकते हो। और आज जिस हिसाब से चौंतीस हज़ार के राइटर ट्रैप हुए हैं, ये थोड़ा सा जो है उनके लिए भी आ, इम्तिहान का वक्त है। तैंतीस हज़ार पाँच सौ जो है पहला सपोर्ट है, तैंतीस चार सौ के नीचे गई तो फिर तैंतीस दो सौ तक जाने की कोशिश कर सकती है। ये banknifty का हाल है। बाकी कुछ भी होगा लाइव मार्केट पे डाटा पे नज़र रखेंगे। मेरे वह दोस्त जो किसी भी डिस्काउंट ब्रोकर के साथ अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, जैसे ICICI सिक्योरिटीज़ भी अब आप कर सकते हो। मैंने लिंक में लिंक दिया है इसका डिस्क्रिप्शन में, लिंक को यूज़ करके आप अकाउंट ओपन कर सकते हो। हो सके तो एक बार के डिटेल्स में मेरे साथ जरूर शेयर कर लेना। इसके साथ UPSTOX, ANGEL BROKING उनके भी लिंक है। वीडियो करता हूँ ख़त्म। नमस्कार, जय हिंद।